Good morning all of you. मैं आज आप लोगों को एक कंप्यूटर का प्रोजेक्ट देने वाला हूँ। ये प्रोजेक्ट आपको प्रैक्टिकल कॉपी में आपको करना है। प्रैक्टिकल कॉपी के वाइट पेज में आपको ड्राइंग करना है और लाइन वाले पेज में आपको लिखना है। क्या ड्राइंग करना है, क्या लिखना है, मैं आगे एक्सप्लेन करूँगा। आप लोग ध्यान से ये वीडियो देखना। कैसे ड्राइंग करना है, आ, किस टाइप का ड्राइंग करना है वो भी मैं एक्सप्लेन करूँगा। पहले तो आपका जो फर्स्ट पेज होगा प्रैक्टिकल का, वहाँ पे आप लोग अपना नाम, अपना रोल नंबर, आपका क्लास, जैसे यहाँ पे लिखा है क्लास सिक्स, और term two, subject computer project two लिखना है। ठीक है, ये एकदम फर्स्ट पेज में लिखना है, इस पेज में मत नहीं लिखना है। आपका जो फर्स्ट पेज होता है वहाँ पे लिखो। नेक्स्ट आप लोग प्रोजेक्ट शुरू कर रहे हो तो ये प्रोजेक्ट पेज नंबर वन है। यहाँ पे पहला है draw and label the Excel window in practical copy. जो प्रैक्टि मैंने यहाँ पे पिक्चर दिया है, आप लोग ये पिक्चर का स्क्रीनशॉट भी ले सकते हो वीडियो से। ये वाला जो पिक्चर है आपको यहाँ पे ड्राइंग करना है। जैसे यहाँ पे मैंने पिक्चर चिपकाया है उस तरह का ही ड्राइंग आपको बनाना है। आप लोग ड्राइंग सीधा मत करना, जैसे मैंने चिपकाया है जिस तरीके से वैसे ही ड्राइंग करना, क्योंकि ये ड्राइंग बड़ा होगा। ठीक है, पेज आपका चौड़ाई में उतना नहीं है, लंबाई में आप लोग बनाओगे तो ये बना पाओगे। यहाँ पे जितने भी पॉइंट्स है ये आपके बुक में फिगर 7.3 में मिल जाएगा। आप लोगों को पता है, ये मैंने प्रैक्टिकल में भी किया करवाया है आप लोगों को, तो आप लोगों को एक्सेल चैप्टर में यह ड्राइंग मिल जाएगा। वहाँ पे आपको ये वाला जितने भी पोर्शंस है, जितने भी लेवल है, आपको पहले तो पेंसिल के द्वारा ड्राइंग करना है, उसके बाद ये लेवलिंग आपको करना है। अच्छा, ये ऊपर वाला जो पोर्शन है, मेनू बार, टाइटल बार, ये इतना डिटेल रिबन में जितने भी चीज़ है इतने डिटेल्स बनाने की ज़रूरत नहीं है। रिबन में आप लोगों का बोल्ड, इटैलिक, अंडरलाइन, जस्टिफाई, जितने भी यहाँ पे ऑप्शंस है ये उतना बनाने की ज़रूरत नहीं है, आपको थोड़ा सा रहने से ही होगा। आपको समझाना है यहाँ पे रिबन कौन सा है, फार्मूला बार कौन सा है, माइक्रोसॉफ्ट ऑफिस बटन कौन सा है। तो जहाँ जहाँ पे आप लोग लेबल करोगे वो उसका ड्राइंग अच्छा होना चाहिए। और ये तो एक ड्राइंग है जो आपको बुक में मिल जाएगा, फिगर 7.3। मैंने प्रैक्टिकल जब करवाया है आप लोगों को, प्रैक्टिकल जो आपको क्लास है उसमें आप लोगों ने ये किया है। तो आप लोग क्या करोगे, ऐसे ही लंबा करके ड्राइंग करोगे और जितने भी लेवल यहाँ पे है लेवल करोगे। ठीक है, इसमें मार्क्स है, इसलिए ध्यान से ड्राइंग करना और ध्यान से लेवल करना। ठीक है, नेक्स्ट आपका जो लाइन पेज रहेगा वहाँ पे पहले वाले पोर्शन में आपको लिखना है write step to start M S, मतलब माइक्रोसॉफ्ट ऑफिस एक्सेल 2007। तो आपको जो लाइन पेजेस है वहाँ पे आपको स्टेप लिखना है एम एस ऑफिस एक्सेल कैसे ओपन करते हैं स्टेप बाय स्टेप, ये भी आपको बुक में मिल जाएगा एक्सेल चैप्टर में। हम लोग नंबर थ्री पेज में जाते हैं। थ्री पेज में आपको कुछ ड्राइंग्स बनाना है। हाँ, क्या बनाना है? Draw a computer, a modem, a telephone. आपका जो नेटवर्किंग चैप्टर है वहाँ पे आपको मिल जाएगा। तो आपको क्या बनाना है, एक, एक कंप्यूटर बनाना है, एक मोडेम बनाना है, एक टेलीफोन बनाना है, ठीक है, टेलीफोन लाइन बनाना है। तो मैं आपको रेफरेंस के लिए यहाँ पे मैंने दे दिया है, आप लोग अगर नोट करोगे तो आपको पता चलेगा यहाँ पे क्या है, आपको कंप्यूटर है एक, ठीक है। ये मैंने पिक्चर थोड़ा सा मेरा लंबा हो चुका है, आप लोग ये लंबा भी बना सकते हो या फिर आप लोग चौड़ा भी बना सकते हो। आपको कुछ नहीं, आपको एक टेलीफोन लाइन, जैसे यहाँ पे देखो टेलीफोन लाइन लिखा हुआ है, यहाँ पे एक मोडेम है, ये टेलीफोन लाइन है, एक मोडेम है, कंप्यूटर है, इसका यहाँ पे ड्राइंग करना है, ठीक है। ये ड्राइंग आप खुद से कर सकते हो। एक टेलीफोन, ये भी आपके बुक में प्रेजेंट है, जो नेटवर्किंग चैप्टर है वहाँ पे देख के आप लोग एक कंप्यूटर, एक मोडेम, एक टेलीफोन लाइन, ये आपके मर्जी से आप लोग बना सकते हो। मेरा ड्राइंग देख के बनाने की कोई ज़रूरत नहीं है। कोई भी कंप्यूटर, टेलीफोन लाइन और मोडेम आप लोग बना सकते हो, ठीक है। नेक्स्ट जो पास वाला पेज है, आपका क्वेश्चन यहाँ पे मैं एक बार दिखा लेता हूँ, draw a computer, a modem and a telephone. Next आपका जो पेज है वहाँ पे है write some uses of internet. आपको यहाँ पे इंटरनेट का यूजेस के बारे में लिखना है, इंटरनेट किधर किधर उपयोग होता है उसके बारे में आपको यहाँ पे लिखना है। तो आप लोग क्या करोगे यहाँ पे some uses of internet, internet का कुछ व्यवहार आप लोग यहाँ पे लिखोगे, ठीक है। तो यही आपका प्रोजेक्ट है, आपको इसको अच्छा हैंडराइटिंग में और अच्छे ड्राइंग के मुताबिक आपको करना है। आपका ड्राइंग अच्छा होना चाहिए, आपका हैंडराइटिंग अच्छा होना चाहिए और इन्फॉर्मेटिव होना चाहिए। मतलब यहाँ पे मैंने जैसे बोला है write some uses of internet, ये आप लोग इंटरनेट के द्वारा भी सर्च करके लिख सकते हो, बुक से लिखना इसका कोई मायने नहीं रखता, ठीक है। और यहाँ पे जितने भी मैंने काम दिया है ये आप लोग थोड़ा सा अच्छा करोगे और हैंडराइटिंग, मैं बार बार बोल रहा हूँ, हैंडराइटिंग और ड्राइंग अच्छा होना चाहिए, ठीक है। Thank you all of you, bye.